सब्सक्राइब कीजिए Mr TechEr चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel Mr TechEr में। दोस्तों मेरा नाम ओवैस और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने WhatsApp पे फ्रेंड्स को Search कर सकते हैं। जैसा कि आप अपने फेसबुक पर फ्रेंड्स को जो है Search कर सक करते हैं और बहुत सारे फ्रेंड्स जो हैं आप देखते हैं कि सजेशन में आते हैं, तो आप वहां से उसको जो है ऐड कर लेते हैं, रिक्वेस्ट भेज देते हैं, Friend Request. तो इसी तरह से आप WhatsApp पे भी फ्रेंड्स को, दोस्तों को जो है Search कर सकते हैं और लोगों को भी Search कर सकते हैं, अननोन पर्सन को भी Search कर सकते हैं और अपने WhatsApp पे जो है ऐड कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको Search करना है Unlimited Friends. आप जब Unlimited Friends को Search करेंगे उसके बाद जो सबसे फर्स्ट एप्लीकेशन है आपको वो install कर लेना है। आप देख पा रहे हैं इसका आइकॉन कुछ इस तरह का है। तो चलिए इस एप्लीकेशन को जो है ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप ऊपर देख पा रहे हैं कंट्री सिलेक्ट करनी है। तो आप, मैं यहाँ पर अभी इंडिया का ही कॉन्टैक्ट्स जो हैं, फ्रेंड्स हैं, वो Search करूँगा। तो मैं यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। चलिए मैंने यहाँ मेल कर दिया है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स Search करने हैं, आपको कितने फ्रेंड्स Search करने हैं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ एक हज़ार तक है ये, तो मैंने वन फिफ्टी फ्रेंड्स ही Search करना है। और लास्ट में आप जो दो ऑप्शन देख पा रहे हैं, Search WhatsApp नंबर्स और डिलीट एडिंग नंबर्स, तो आपको Search WhatsApp नंबर्स पे क्लिक करना है और कुछ टाइम के लिए वेट करना है। चलिए इस ऐड को जो है स्किप कर देते हैं, उसके बाद थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं अभी ये बोल रहा है कि क्या आप उन जो जो आपने Search किए हैं WhatsApp नंबर उनको ऐड करना चाहते हैं कॉन्टैक्ट में, तो आप यहाँ पर यस पे क्लिक कर दें। यस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो है अपने यहाँ पर मेरा WhatsApp ओपन हो गया है। अभी देखते हैं यहाँ पर जो है, चलिए रिफ़्रेश हो रहा है, रिफ़्रेश होने दीजिए। उसके बाद देखते हैं अभी वन थर्टी टू कॉन्टैक्ट्स हैं। अभी देखिए अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं थ्री सिक्सटी सेवन कॉन्टैक्ट्स आ चुके हैं मेरे WhatsApp में। देख लेते हैं नीचे चल के आप देखते हैं यहाँ पर ये देख पा रहे हैं आप, ये यहाँ पर जो देख रहे हैं आप Search, ये इतने सारे जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो ऑटोमेटिकली ऐड हो चुके हैं WhatsApp से Search होकर। ये सारे WhatsApp कॉन्टैक्ट्स हैं, सारे सारे बहुत सारे हैं। आप किसी को भी जो है सिंपली मैसेज कर सकते हैं। बस दोस्त इस एप्लीकेशन का जो है आप गलत फ़ायदा ना उठाएं।
तो चलिए अब इनको क्या है, कैसे रिमूव करना है, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं किसी को भी जो है फिर आप डायरेक्टली यहाँ पर मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलिए इनको कैसे रिमूव करना है, बस आपको क्या करना है, आप नीचे वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आपको डिलीट एडेड नंबर्स, उस पर क्लिक कर देना है और थोड़ा सा बस वेट करना है आपको। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं अभी जो है WhatsApp में वो सारे कॉन्टैक्ट्स हैं वो डिलीट हो चुके हैं। तो चलिए एक बार देख लेते हैं क्या वो कॉन्टैक्ट्स यहाँ पर डिलीट हो चुके हैं या नहीं। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं वो सारे नंबर्स हैं वो सब यहाँ से वो हैं वो डिलीट हो चुके हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें और हमारा यूट्यूब चैनल Mr TechEr को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे ही वीडियो डालते रहते हैं। और दोस्तों आप हमें TWITTER पर फॉलो करें, INSTAGRAM पे फॉलो करें और Facebook page को भी लाइक करें। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारा ये वीडियो देखने के लिए।